अब जंग का एक और मैदान खुल गया है और इस बार ये इसरेल या हमास नहीं है इस बार है पाकिस्तान और इरान के बीच में सबसे पहले एक खबर क्या है वो मैं आपको बता देती हूँ और उसके बाद आज इस वीडियो में आपको ये बताने वाली हूँ कि कैसे अपनी एक गलती से पाकिस्तान जिसकी हालत पहले से ही बहुत खराब है जिसे एक वक्त ऐसा भी आया कि कोई लोन देने को तयार नहीं था वहाँ पर रोटी आटे के लिए लड़ाई हो रही थी और वही पाकिस्तान अब एक गलती से महा भिखारी हो सकता है इस वीडियो को आखिर तक आप जरूर समझ जाएंगे कि आखर इसके पीछे की कहानी क्या है शुरुआत में करती हूं सबसे पहले ख़बर आपको बता देती हूं ख़बर ये सामने आए कि इरान पर हमला किया सबसे पहले पाकिस्तान पर हमला किया गया इरान की तरफ से और उसके बाद पाकिस्त अब सवाल आपके मन में ये भी होगा अगर आप युद्ध से जुड़ी हुई जानकारी रखते हैं कि अगर पाकिस्तान और इरान दोनों का दुश्मन एक है यानि कि अलगा हुआ तो फिर आखिरंग दोनों के बीच में वो देश जो कटर इसलामिक देश माने जाते हैं तो वो आपस में ही आखिर क्यों लड़ रहे हैं? सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि इरान की तरफ से हमला करते हुए ये कहा गया कि वो हमला पाकिस्तान के लोगों पर नहीं कर रहा है. वो तो वहांके आतंकी संग्थन पर कर रहा है. उस आतंकी संग्थन पर जिसे पा में है अब चुकि जब पाकिस्तान की तरह से कारवाई की गई है तो वहाँ पर मौत की भी खबर मिल रही है यह आकड़ा 9-10 के करीब है अब इन सब के बीच में समझना जरूरी है कि इसका इतिहास भी क्या कहता है दरसल एक समझोता है जो इरान और पाकिस्तान की बीच में जो दोनों आपस में शेर करते हैं साजा करते हैं अब आप ऐसे समझेए एक बलुचिस्तान इरान की तरफ है और एक बलुचिस्तान पाकिस्तान की तरफ है और जब हमला किया गया तो यहीं पर किया गया है अब यह जो बलुचिस्तान वाला हिस्सा है यहां पर लंबे समय स से इससे पहले भी कई बार संघर्ष होता हुआ हमने देखा है अब एक आतंग की संगठन जिसका नाम इस वक्त इस युद्ध के बाद या इस एस्ट्राई के बाद सुर्ख्यों में आया वो कौन सा नाम है जैशवदर और ये आतंगवादी संगठन है इसके बारे में करते रहे हैं आतंगवाद को समठ्थन करने के आरो तो ये जो आतंगवादी संगठन है 2012 में इसकी स्थापना होती है और 2023 में ये वहाँ पर एक हमला भी करता है उसी इलाके में जिसकी अभी हम बात कर रहे हैं और वहाँ पर जो पुलिस कर्मी थे उनकी मौत भी हो जाती है अब वो ये कहता है ये संगठन जो आतंगवादी संगठन है वो ये कहता है कि वो बहां के लोगों की स्वतंतृता के लिए हमेशा लड़ता आया है और उसी इतिशा में ये इस तरीके के हमले करता है मैं आपको ये भी बता दू कि 2013 से वहाँ पर जो बलुचस्तान वाला ज लिए इस आतंगवादी संगठन को किया था यानि कि दोनोंने इक दूसरे पर आरोप क्या लगाया कि आप दोनों ही आतंगवाद के मामले में आतंगवाद को रोकने में विफल हो गये हैं अब सच्चाई एक ये भी कहती है कि आक समझाथा है गैस पाइपलाइं को लेकर इ जब इस समझोते को किया गया और पाकिस्तान की तरफ से 2014 दिसंबर तक इस प्रोजेक्ट को पूरा करने की बात की गई लेकिन हुआ क्या वो अधर में लटक गया वो पूरा नहीं हो पाया इरान इसको लेकर कहीं बार नोटिस जारी कर चुका है इसको लेकर कानूनी लड़ाई करने की भी चेतावनी दे चुका है अब ध्यान से सुनिएगा अगर पाकिस्तान इसको अधर में लटकाए रखता है अगर पाकिस्तान इस परियोजना को यह जो प्रोजेक्ट है उसे पूरा नहीं करता है तो 18 अरब डॉलर का जुर्माना पाकिस्तान को चुकाना होगा यह वो पाकिस्तान है जहाफर आटे मार्च अप्रेल के समय में तयार रहने को कह दिया गया था 18 अरब डॉलर जुर्माना भरने के लिए अब ऐसे वक्त में जब जन्वरी का महिना है यानि कि 2024 है मार्च अप्रेल का वक्त आने ही वाला है तो ऐसे वक्त में अटाइक करना यह भी कनेक्टेड है अब देखे चुक लाका में आपको बताया है जो बताया ही लिए कुद्य लूसलमान रहते है और पर सब्सक्राइबार समगा अब ये जो जैश अलगल आतंगवादी संगठन है वो इसी नाम पर जो जिस पर आरोप पाकिस्तान पर है उसे पालने पोसने का अब वो इन ही की स्वतंतुरता की बात करते हुए बहुत बार ऐसा हमने देखा है कि इरान के इस इलागे पर अटाइक करता है लेकिन आप कहा य ये तो बड़ा कारण नहीं है तमाम सवाल है अब इस सब के बीच में आपके मैं एक सवाल ये भी होगा हिंदुस्तानी होने के नाते भारत के नागरित होने के नाते कि अब देखिए जब दुनिया में कोई भी युद्ध होता है तो तमाम देशों पर भी इसका असर भारत की विदेश मंतराले ने इस बात को दोहरा दिया है कि भारत की आतंगवाद को लेकर जीरो टॉलरंस की नीटी है लेकिन ये भी कहा है कि अपने आपकी रक्षा करने का अधिकार हर देश को होता है मैं आपको ये बता दूं कि चाहे कोई भी मोड़्चा हो चाहे कोई भारत हमेशा जीरो टॉलरेंस की नीती आतंगवाद को लेकर रखता आया है और फिर से यही हुआ भारत मैं आपको यह भी बता दूं कि पाकिस्तान को लेकर बहुत मुखर होकर यह कहता है कि भारत पाकिस्तान से तब तक अच्छे रिष्टे नहीं रख सकता जब तक कि पाकि पाकिस्तान और इरान के बीच में यह युद्ध की शुरुवात हो गई है अगर हम यह कहें तो गलत नहीं होगा तो भारत का स्टान बहुत क्लियर है कि अगर यह आतंगवाद के समर्थंग है तो हम हमारे से कोई लेना देना नहीं है वो देश जाने और उनका काम जाने बह हमारी रड़ाई तो आतंगवाद के खिलाफ है यानि कि वो आतंगवादी संगेचन जिसका मैंने इससे पहले भी जिक्र किया जो इरान कह रहा है और फिर पाकिस्तान की तरफ से भी बदला लेते हुए यानि कि जो एक बर फ़र से एस्ट्राइक की गई उसको करते हुए य पर पाकिस्तान की तरफ से अच्छा मैं आपको ये भी बता दू कि पाकिस्तान में चुनाव होने है अब ऐसे वक्त में अटैक आने वाले चुनाव पर बहुत बड़ा असर डाल सकता था इसलिए माना ये भी जा रहा है कि पाकिस्तान ने इतनी त्वरिक तरीके से कि पाकिस्तान की खुदकी हालत कितनी माली कितनी खराब है ये पूरी दुनिया जांती है अगर मैं इन दोनों देशों का कंपराशन भी आपको बतां तो इरान ज्यादा ताकतवर भी है, इरान ज्यादा अमीर भी और पाकिस्तान से तो आप पंगा तो ले लिया है पाकिस्तान ने तो फिर आप इसको पूरा कैसा करेगा आप जो ये परियोज ना जिसे 2014 में पूरा हो जाना था अब 2024 हो गया है तो क्या अभी ये पूरा कर पाएगा इन सब पर नजर हमारी लगातार बनी रहेगी अगर आप युदु से लगा तो आप कॉमेंट करके भी जरूर बताईए आपकी राय इस वीडियो को लेकर या इस यूदु को लेकर क्या है ये भी आप कॉमेंट करके जरूर बताईए